ये आप मॉडल ऑलरेडी पहले देख चुके हैं। बेसिकली ये HP का T530 thin client है, जिसका आज हम रिव्यू ऑलरेडी वैसे कर चुके हैं। इसको लाने का मकसद क्या है, आज हम इसका बोर्ड व्यू देखेंगे, क्या ये अपग्रेड हो सकता है कि नहीं हो सकता इसके ऊपर। ये है HP का T530 thin client और इसको लाने का मकसद ये है, हम आज इसका बोर्ड व्यू देखेंगे और ये देखेंगे क्या ये अपग्रेड हो सकता है कि नहीं हो सकता। इसके अलावा मैं बताता चलूँ आपको एच पी टी फाइव ये H P T five thirty thin client जो है A M D dual core processor के साथ आता है, जो कि एम्बेडेड प्रोसेसर है और four G B RAM D D R four लगती है, जो कि अपग्रेडेबल है। उसके अलावा एम डॉट टू की एस एस डी लगती है। मज़ीद ये अपग्रेड हो सकता है कि नहीं हो सकता, हम इसको देखने वाले हैं। बाकी लुक वाइज आप देख सकते हैं, ये इसका रिव्यू अवेलेबल है। फ्रंट पे इन्होंने टाइप सी भी इसमें दी हुई है, ये इसकी सबसे अच्छी बात है। बैक पे आता हूँ तो बैक पे ये पोर्ट्स अवेलेबल हैं। मज़ीद आप हमारी पिछली वीडियो में देख सकते हैं, बग़ैर मैं आपका टाइम बिल्कुल ज़ाया नहीं करता तो इन इसको ओपन करते हैं। H P T five thirty thin client जो है, ये इसकी बैक स्ट्रिप है, जिसको मैं हल्का सा यहाँ से बैक होल्ड करके यूँ प्रेस करूँगा तो ये केस इसका बैक स्ट्रिप उतर जाएगी, ये मैं यही रख देता हूँ। उसके अलावा ये ग्रीन बटन आप देख सकते हैं, ये ग्रीन बटन मुझे प्रेस करना है और ग्रीन बटन प्रेस करके थोड़ा सा इसको बैक ऑफ करना है और ये एच पी का आपका T five thirty thin client open हो चुका है। ये एच पी का टी फाइव थर्टी हमारे पास ओपन जो हो चुका है। इस वक्त ये एम्प्टी है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे एस एस डी लगती है, एस एस डी भी इंस्टॉल्ड नहीं है, रैम भी इंस्टॉल्ड नहीं है, ये वाईफाई कार्ड भी इंस्टॉल्ड नहीं है। सबसे पहले मैं बोर्ड आपको दिखा दूं कि बोर्ड में प्रोसेसर इसके नीचे है जो कि एम्बेडेड है, मींस बोर्ड के ऊपर ही एम्बेड हुआ है, हुआ हुआ है, जो कि अपग्रेड नहीं हो सकता। Means H P T five thirty का प्रोसेसर जो कंपनी ने हमें दे दिया है वही यहाँ पे रहेगा। ये बाकी हीट सिंक आप देख सकते हैं, काफ़ी बेहतरीन मशीन है। उसके अलावा थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे इसकी बायोस अवेलेबल है। सम टाइम ऐसा होता है कि हम जब सिस्टम को एचपी की वेबसाइट से अपडेट करते हैं और बीच में ड्राइवर्स वगैरह को और कोई प्रॉब्लम आ जाए और सिस्टम जो सा है फेल्ड हो जाए, तो बायोस हमें ये जा मैनुअली उतार के प्रोग्रामर के थ्रू अपडेट करानी पड़ती है। ठीक है, अब मैं इसको यहाँ पर रखता हूँ और आपको बताता हूँ कि ये D D R four RAM की स्लॉट है और मेरे पास रैम ये अवेलेबल है। ये आप देख सकते हैं four G B RAM D D R four, इसकी बस स्पीड है टू ट्रिपल सिक्स we. ये यहाँ पे प्लग होगी, ये मैं रैम लगा देता हूँ। रैम की सिंगल स्लॉट है। मैक्सिमम रैम इस मशीन में अपग्रेड हो सकती है सिक्सटीन जी बी तक, मीन सिक्सटीन जी बी की सिंगल स्लॉट हम इसमें लगा सकते हैं। उसके अलावा एस एस डी के आप स्क्रूज दे सकते हैं, एक दो तीन अवेलेबल हैं। ये ट्वेंटी टू फोर्टी टू साइज़ जो कि ये साइज़ होता है, ये मैं आपको लगा के वैसे ही दिखा देता हूँ कि ये देखें, ये साइज़ यहाँ पे इसका स्क्रू टाइट हो जाएगा। उसके अलावा ये एस एस डी थी सिक्सटीन जी बी की एस एस डी थी, ठीक है।
मेरे पास इस वक्त वन टू एट की एसएसडी भी अवेलेबल है, ये भी यहाँ पे लगेगी और ये टाइट हो जाएगा। इसके अंदर जो एसएसडी है, आप फाइव ट्वेल्व जी बी तक जो एसएसडी है एम डॉट टू की, वो ईज़िली इंस्टॉल्ड कर सकते हैं। ये मैंने एसएसडी लगा दी, स्क्रू में टाइट नहीं किया अभी। ये मेरे पास इसका वाईफाई कार्ड अवेलेबल है। वाईफाई कार्ड हमें इन मशीन में इंस्टॉल्ड नहीं आए हुए, ठीक है। वाईफाई कार्ड हम सेपरेटली मार्केट से पिक करते हैं, बाय करते हैं और कस्टमर को एज इट इज़ फिर बताते हैं कि ये वाईफाई कार्ड आप लोगों को इतने का पड़ेगा। ये मशीन का वाईफाई कार्ड ये यहाँ पे लग जाता है, स्क्रू टाइट हो जाएगा। वाईफाई कार्ड विदाउट एंटीनास बेकार होता है। ये सिर्फ मैं आपको बताने के लिए ये दोनों चीज़ें लगाई हैं कि ये इतना ही अपग्रेड हो सकती हैं। बाकी वाईफाई कार्ड के एंटीनास या एक सिंगल एंटीना भी लग के आप वाईफाई कार्ड का एंटीना यहाँ भी रख सकते हैं, यहाँ भी रख सकते हैं, ठीक है। इसकी स्पेस उन्होंने प्रॉपरली दी हुई है। और वाईफाई कार्ड इंस्टॉल करने के बाद ये मशीन इस वक्त कंप्लीट है और मैं इसको अगर बंद करना चाहूँ तो सिंपली मैं इस तरफ आऊँगा तो ये आप देख सकते हैं, ये दो जो फ्रंट पे हैं, ये इसको मशीन को वापस बंद करने का तरीका, ये दो मैं यहाँ पे ऐसे सेट करूँगा, ठीक है। उसके बाद ये जो साइड है हमारी इस तरफ आएगी और ये मशीन दोबारा से पैक्ड हो चुकी है। H P T five thirty thin client again आपको बता देता हूँ, प्रोसेसर अपग्रेड नहीं हो सकता है। इसकी जो रैम है sixteen G B D D R four तक मैक्सिमम अपग्रेडेबल है, सिंगल रैम स्लॉट है इसके अंदर। एम डॉट टू की एस एस डी हमने सिक्सटीन जी बी भी इंस्टॉल करके देख ली, वन एट वन टू एट भी करके देख ली, मैक्सिमम फाइव ट्वेल्व तक जा सकती है। वाईफाई कार्ड भी इसके अंदर इंस्टॉल हो सकता है। बाकी ये विंडोज़ सेवन, विंडोज़ एट, विंडोज़ टेन और इलेवन सबको सपोर्ट करती है। उसके अलावा उबंटू मीन्स लिनक्स का कोई भी फ्लेवर इस पर इंस्टॉल कर सकते हैं। उबंटू, लिनक्स में, काली लिनक्स जो भी इंस्टॉल करना चाहें। तो इस वीडियो को मैं यहाँ पर एंड करता हूँ और मैंने आपको इस वीडियो को फाइनलाइज बता दिया कि इसमें क्या Upgradation हो सकती है और क्या अपग्रेड नहीं हो सकता। तो थैंक यू सो मच. अल्लाह।